लोगों को बात करने के लिए कैसे आकरसित करें आपने पार्टियों में अक्सर ऐसा देखा होगा कुछ लोग ऐसे दिखते हैं जिसे आप उनसे बात करने के लिए उत्साहित हो जाते हैं उन ब्यक्तियों के पहनावे को लेकर आप उनसे सवाल किये बिना नहीं रह पाते हमारी अगली तक्नीक भी कुछ ऐसी ही है इस तक्नीक का नाम है वो क्या है सुनने में आपको थोड़ा अजीव लग सकता है लेकिन हम आपको बता दे कि ये तक्नीक आपको हमेशा काम आएगी तो आईए जानते हैं वो क्या है तक्नीक के बारे में लेकिका कई बार जब पार्टियों में जाती है तो लोग उनसे अक्सर उनके गोल चस्मे के बारे में पूछते हैं लोग इनसे ये सवाल पूछते हैं कि ये चस्मा उन्होंने कहां से लिया और इस डिजाइन का सुझाओ उनको कहां से मिला इस परकार आपको भी कुछ ऐसा पहनना चाहिए जिसे लोग आपसे उस बारे में पूछने के लिए मज़बूर हो जाएं मान लिजिए कि आपने एक अच्छी गोल टीशर्ट पहनी है और इससे दरसल सामने वाले वेक्टि को एक मौका देते हैं कि वो आपसे आकर पूछें कि टीशर्ट अच्छी है क्या आप गोल्फ खेलते हैं इस तरह से आप ऐसे वेक्टियों को आकरसित कर सकते हैं जो गोल्फ खेलते हैं या जिने गोल्फ में दिल्चस्पी है पर जिस व्यक्त को आप प्रभावित करना चाहते हैं आप उसका ध्यान आकरसित करने वाले कपड़े पहने उपर दिये गए उधारन में जवाब है बात गोल्फ खेलने से शुरू करेंगे तब अवस ही आप ये भी बात करेंगे कि क्य क्या वो भी गोल्फ खेलते हैं या उन्होंने कौनसे गोल्फ कोर्स में खेल खेला है या उनके खेल की तक्नीक क्या है यहीं से आपने व्यक्त को अपना दोस्त बना पाएंगे कई बार ऐसा होता है कि आप जिन लोगों से बात करना चाहते हैं वो लोग आपसे बात नहीं क अगर आपका कोई परचित व्यक्ति जो आपके पसंद के व्यक्ति को जानता हो तो आप उनसे कहिए कि वो आपकी उस व्यक्ति से पहचान करा हैं इसे वो कौन है तकनीक कहा जाता है जिसमें आप किसी जान पहचान के व्यक्ति के जरिये अपनी पसंद के व्यक्ति से मुलाका से बात करना चाहते हैं, वो किसी समू के बीच में हो, इसके अलामा, उस व्यक्ति ने ऐसा विसेश भी ना पहना हो, जिसे आप वो क्या है तक्नीक का इस्तिमाल कर सकें, वहीं आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति ना हो, जो आपके साथ साथ उस व्यक्ति को जानता हो, ऐसी स् को आगे बढ़ाएंगे इस इस्तिती में आती है हमारी तक्नीक नंबर 14 जिसका नाम है बातों की जासुसी करना आप सूच रहे होंगे भला किस तरह किसी समू के बाते सुनना कौन से तक्नीक हो सकती है लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि यह तक्नीक बेहत कारगार है औ आपके पास आपके रूची व्यक्ति से बात करने का कोई भी तरीका नहीं होगा इस तक्नीक में आपको जिस भी समू में आपके रूची का व्यक्ति खड़ा है उस समू में जाकर चुप-चाप खड़े हो जाना है इसके साथ ही आपको उनकी बाते सुनने की कोसिस करनी है और ये जानना है कि वो किस विषय पर बात कर रहे हैं। जैसे ही आपको कोई ऐसा विषय सुनाई दे जिसमें आप सहज महसूस करते हूं। तब आप तुरंत ही उसकी और मुड़ कर ये कहें कि माफ कीजिएगा। मैं खुद को आप लोगों की बाते शुनने से रोक नहीं पाया। दरसल मुझे इस विषय में बहुत रूची हैं जिसके बारे में आप सभी बात कर रहे थे। क्या हम इस बारे में और बात कर सकते हैं। इसी के साथ आप भी उस समू का हिस्सा बन चुके हैं। अब आप अपनी रूची के ब्यक्ति के साथ समय बैतित करके उससे उसके साथ अपनी बातचीत को आगे बाढ़ा सकते हैं। उधारण के लिए ऐसा सोचे की आप एक कलम में किसी ब्यक्ति से बेहत आकरसक हो जाते हैं। लेकिन वो बेक्तिशमूग के साथ बैटा है इस इस्तिती में आप उस गुरूप के पास जाकर खड़े हो जाए और उनकी बाते सुनने की कुर्सिस करें मानली जी कि वो लोग हिमाले पर ट्रैक पर जाने की बात कर रहे हैं उसी छण आप ये कहकर उनके साथ बात्चेत कर सकते हैं कि माफ कीजेगा मैं अपने आपको आपकी बाते सुनने से रोग नहीं का है दरसल कुछ दिनों से मैं भी वाले पर ट्रैकिंग करने का जाने का विज़ार कर रहे हैं ये आप इससे संबंदित कुछ शुजाओ देना चाहिए तो मुझे बेहिए हैं इसी तरह आप लोगों की बातों की जासू से करके इन तो पहुँचने का एक रास्ता निकाल साथ है जो की बहुद आसान कारगर तो साथ इसी के साथ समरी ये समाप होती है में उते हैं अगले सीरीज में तब तक के लिए जाएँ